हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ एक hair oil की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसके रेगुलर यूज़ से आपको काफ़ी हद तक हेयर फॉल की जो आपकी समस्या है उससे आपको निजात मिलेगा। तो इसके लिए मैंने नारियल तेल लिया है, पैराशूट नारियल तेल, और आंवला ले लिया, इसको मैंने धोकर सुखा लिया था। साथ ही साथ मैंने aloe vera के पत्ते भी लिए हैं। जब हम तेल बना ही रहे हैं तो इसमें क्यों ना हम ज़्यादा से ज़्यादा सामान डालें। तो पहले तो मैंने सोचा था सिर्फ आंवले का आंवले का तेल बनाऊंगी, तो फिर बाद में मैंने सोचा कि नहीं, इसमें मैं और भी काफ़ी कुछ चीज़ ऐड कर दूंगी, जिससे कि इसकी गुणवत्ता, तेल की जो गुणवत्ता है वो भी बढ़ जाए। तो शुरुआत में तो मैंने आंवले को अच्छे से काट लिया, छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया, क्योंकि हम इसको ग्राइंड करेंगे। साथ ही साथ मैंने aloe vera को भी काट लिया और दोनों को हम ग्राइंड करेंगे। और अगर आपका मिक्सी जार ना चले, अच्छे से ना पीसे, तो आप थोड़ा सा इसमें सरसों का तेल या नारियल तेल जिसको हम पकाएंगे उसी को आप डाल दीजिए। डालने के बाद इसको अच्छे से चला लीजिए। चलाकर इसका एक दरदरा सा पेस्ट बना लीजिए। और कोशिश कीजिए कि लोहे की कढ़ाई अगर आपके पास है तो ये तेल हम लोहे की कढ़ाई में प्रिपेयर करेंगे। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो आप नॉर्मल कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं। बस ये मेरा पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार था। अब मैंने गैस पे एक लोहे की कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैंने कम से कम आधा लीटर करीब मैंने तेल डाला है। शुरुआत में मैंने आधा लीटर नहीं डाला, बाद में मैं और तेल डालूंगी धीरे-धीरे। तो अभी मैंने इसमें तेल डालकर इसमें मैंने जो पेस्ट है वो डाल दिया और डालकर कम इसको मैं कम आंच में कम से कम 10 से 15 मिनट तक पकाऊंगी। 10 से 15 मिनट हो जाने के बाद हम इसमें कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। और कोई भी चीज़ हम जलाएंगे नहीं, हमको बस इसको अच्छे से कम आंच में इसकी हमको इसका जो गुण है उसको हमें हमको एक्सट्रैक्ट करना है। तो अभी मैं इसको पका रही हूँ, कम आंच में पका रही हूँ। और ये ये तेल जो है ये इतना गुणकारी है कि आप इसको रेगुलर यूज़ कीजिए, आपको खुद ही आपको बेनिफिट्स मिल जाएगा, क्योंकि इसमें सभी अच्छी चीज़ पड़ रहे हैं, आंवला, aloe vera, कड़ी पत्ता जो बालों के लिए बहुत ही अच्छा है। तो कड़ी पत्ता अभी इस इस महीने में इतना अच्छा नहीं मिलता बाज़ार में, फिर भी जैसा भी मिला मुझे मैं वैसा ही लेकर आई हूँ। और क्योंकि बारिश का मौसम, अभी बारिश बिल्कुल भी नहीं पड़ रहा है, जैसी बारिश पड़ेंगे तो नए पत्ते उगेंगे पौध पेड़ में। तो इनको अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी तेल में ही, बिल्कुल कम आंच में। हमको पूरा ये प्रोसेस कम आंच में ही करना है, ज़्यादा आंच नहीं करना है बिल्कुल भी, कम आंच में ही हमको पकाना है। अब देख सकते हैं इसका कलर तेल का ये पक पक गया है, काफ़ी हद तक पक गया है। तो मैंने इसमें क्या किया, थोड़ा सा मेथी डाल दिया, एक मुट्ठी भर मेथी डाल दिया और थोड़ा सा मैंने आधा मुट्ठी भर करीब कलौंजी डाल दिया। मेथी और कलौंजी हमारे बाल के लिए बहुत ही अच्छा है, बहुत ही गुणकारी है।
मैं इन सब के बेनिफिट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। साथ ही साथ मैंने सोचा क्यों ना इसमें प्याज भी डाला जाए, क्योंकि जो प्याज है वो भी हमारे बालों के लिए, हमारे बालों के रीग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा है। तो इन सबको मैंने अच्छे से कम आंच में पका लिया। अभी देख सकते हैं ये पूरा अच्छे से पक चुका है। तो इसी वक्त मैं क्या करूँगी, गैस गैस को ऑफ़ कर दूँगी। ये पूरा तेल बनने के लिए कम से कम मुझे एक घंटा लगा है। कम आंच में मैंने इसको एक घंटे तक पकाया है सब सामान। कोशिश कीजिए कि एक स्टील की छन्नी से गरम-गरम तेल निकालने का, क्योंकि गरम-गरम अगर तेल छान लेंगे तो हमको ज़्यादा मात्रा में तेल मिलेगा। या तो आप उस तेल को कढ़ाई कढ़ाई में भी छोड़ सकते हैं एक रात भर के लिए, लेकिन अगर गरम में निकालेंगे तो क्वांटिटी हमको ज़्यादा मिलेगा। तो मैंने छन्नी से छाना, फिर मैंने क्या किया कि इसको एक कपड़े के ऊपर डाल के कपड़े में निचोड़ लेंगे हम, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा तेल हमारा निकल जाएगा। तो इसमें मैंने कपड़े एक साफ़ कपड़े में मैंने डाल दिया तेल को, और उसके बाद फिर मैंने जितना हो सके इसको ऊपर ऊपर तो निचोड़ लिया, लेकिन जो पोटली है उसमें निचोड़ना मुश्किल है क्योंकि ये एकदम गर्म है अभी। तो इसलिए मैं क्या करूँगी, जितना निकल गया निकल गया, बाकी को मैं करची की सहायता से दबा दबा कर उसको भी मैं निकाल लूँगी गरम गरम में। अभी मैं क्या करूँगी, करची से उसको दबा दबा कर निकाल लूँगी। देखिए ठंडा हो जाएगा तो इतना तेल नहीं निकलेगा, क्योंकि जो बाकी जो जितना सामान है, जो भी ये कचरा है, वो पूरा तेल खींच लेगा। ये जो मेरा छोटा सा शीशे का टिफ़िन बॉक्स है, ये मेरा पूरा तेल भर गया था इसमें, और एक छोटा सा स्टील का कंटेनर है टिफ़िन बॉक्स, उसमें भी तेल भर गया। जो अंत में मैं चीज़ डालूँगी, इसमें मैं डालूँगी ऑलिव ऑयल। इससे तेल का गुणवत्ता और भी बढ़ जाएगा। साथ ही साथ मैं कैस्टर ऑयल डालूँगी। कैस्टर ऑयल भी हम डायरेक्ट नहीं लगा सकते क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चिपचिपा और मोटा होता है, इसीलिए इसको हमको किसी न किसी तेल में मिलाना ज़रूरी है। तो हम इस ऑयल में शुरू में ही मिला देंगे और एक बार ही मिलाकर हम इसको बाद में यूज़ करने के लिए काम आ जाएगा। तो इसी वक्त आप कैस्टर ऑयल और ऑलिव ऑयल मिला लीजिए, बादाम तेल है तो वो भी मिला लीजिए। मेरे फ़िलहाल मेरे पास फ़िलहाल नहीं था तो मैंने यही मिलाया और ये भी बहुत ही गुणकारी है। आप इसको लगाइए, लगाने के बाद आपको रिज़ल्ट्स खुद ही मिलेगा और रिज़ल्ट्स मिलने के बाद आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो subscribe भी ज़रूर कीजिएगा। तो अभी ये तेल ठंडा हो जाए तो आप ढक्कन लगा कर इसको स्टोर कर लीजिए। शीशे का जो कंटेनर है वो बड़ा वाला, उसको आप स्टोर अलग से रख दीजिए और जो स्टील का कंटेनर है, जो भी छोटा कंटेनर है उसको आप यूज़ करने के लिए रखिए और बड़े वाले को अलग से रख दीजिए। तो बस इसी तरह आप इसको यूज़ कीजिए और कोशिश कीजिए कि लगाने से पहले थोड़ा धूप में रख लीजिएगा, उसके बाद इसको अप्लाई कीजिए अपने बालों में। So thanks for watching my video.